PCS Sarathi के इस चैनल पे प्रतिदिन आपको दिखाया जाता है। तो आइए हम सबका स्वागत करते हैं जो लोग भी current Affairs के प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं। तो आइए आज के मुख्य समाचार को देखते हैं जो आपके यूपीएससी और पीसीएस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो देखते हैं कौन-कौन से न्यूज़ हैं आज इंपॉर्टेंट रूप से, उसको आज देखते हैं। <clears throat> देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, Which of the following financial companies has launched Roots, a dedicated platform providing comprehensive investor education and market analysis? निम्नलिखित में से किस वित्तीय कंपनी ने व्यापक विनिवेशक शिक्षा और बाजार विश्लेषण प्रदान करने वाला एक समर्पित प्लेटफॉर्म रूट्स लॉन्च किया है? सबसे पहले समझिए ये है क्या चीज। देखिए कहा जाता है जो जनरल पब्लिक है, आम लोग हैं, उनको इन्वेस्टमेंट की भाषा बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आती। कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है, मार्केट का क्या रिस्क है और किस तरह से हम इन्वेस्टमेंट करें कि हमारा प्रॉफिट हो सकता है, इस पे एक कंप्लीट एनालिसिस प्रोग्राम शुरू किया है। किसके द्वारा? तो H D F C securities के द्वारा। तो ये H D F C securities ने शुरू किया है एक analysis programme H D F C securities. ये एक प्रकार का एजुकेशन है, आप समझिएगा, लॉन्च्ड रूट है, ये एक तरह का एजुकेशन है जो इन्वेस्टमेंट के लिए है। जैसे कि आप इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोग्राम इस पे चलाया जाएगा, एक्सपर्ट एनालिसिस दिया जाएगा, कुछ वीडियोस प्रोग्राम होंगे इस पे। तो ये रेगुलर्स, ताकि आम लोग इससे अवेयर हो पाए और एनालिसिस कर पाए, मार्केट का रिसर्च कर पाए। तो किसने किया है ये? तो H D F C securities के द्वारा ये शुरू किया गया है एक तरह का एजुकेशन जिसका नाम है रूट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? <clears throat> Which of the following teams has won 19th season of the Pro Kabaddi League title 2022? निम्न में से किस टीम ने प्रो कबड्डी लीग का नौवां सीजन 2022 का खिताब जीता है? देखिए ये है इस बार जयपुर पिंक पैंथर्स द्वारा जीता गया है। याद हो कि ये जो खिताब होता है प्रो कबड्डी लीग का नौवां सीजन जो जीता गया है, ये जयपुर पिंक पैंथर्स द्वारा जीता गया है। इससे पहले पटना द्वारा जीता गया था। ये पहली बार है जब <clears throat> पिंक पैंथर्स द्वारा जीता गया है। और ये किनके नेतृत्व में है? तो ये सुनील कुमार मल्लिक हैं, इनके कप्तान सुनील कुमार मल्लिक, याद रखिएगा सुनील कुमार मल्लिक। और ये जयपुर पिंक पैंथर्स के मालिक जो हैं वो कौन है? अभिषेक बच्चन, याद रखिएगा अभिषेक बच्चन।
अभिषेक बच्चन है जयपुर पिंक पैंथर्स के मालिक। दूसरा मैं आपको बता दूं कि जो भी टीम इसमें जीतती है तो विजेता को आठ करोड़ रुपया दिया जाता है और जो उप विजेता उप विजेता होते हैं उनको वन पॉइंट एट जीरो करोड़ यानी एक करोड़ अस्सी लाख रुपया उनको दिया जाता है। तो यह है Jaipur Pink Panthers. Jaipur Pink Panthers ने इस बार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Reserve Bank of India imposed a penalty of rupees 2.66 crore on which of the following foreign banks India operation for non-compliance with direction on cyber security framework. भारतीय रिजर्व बैंक ने साइबर सुरक्षा ढांचे पर निर्देशों का पालन न करने के लिए निम्नलिखित में से किस विदेशी बैंक के भारत परिचालन पर दो दशमलव छियासठ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? देखिए, कहा जाता है रिजर्व बैंक का एक गाइडलाइन है कि कोई भी बैंक साइबर क्राइम को रोकने के लिए या बाहरी प्रवेश को कंप्यूटिंग सिस्टम में रोकने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करें और कुछ दिशा निर्देश का पालन करें, जिसमें आ, कहा जाता है कुछ रोबोटिक्स सिस्टम है, इंडस्ट्रियल कंट्रोल सिस्टम है, वाटर सिस्टम है, स्मार्ट ग्रिड सिस्टम है। इन सब का प्रयोग आ, कहा जाता है करने के लिए ताकि हम साइबर क्राइम से बच सकें। और इस दिशा निर्देश का पालन नहीं करने के लिए एक बैंक को दो दशमलव छियासठ करोड़ रुपए का पेनाल्टी लगाया है रिजर्व बैंक ने, और वो Bank of Bahrain and Kuwait है। ये जो बैंक ऑफ बहरीन है और कुवैत है, इसी पर ये पेनाल्टी चार्ज लगाया गया है दो दशमलव छियासठ करोड़ रुपया, तो ताकि हम आ, साइबर क्राइम से सुरक्षित हो पाए। साइबर क्राइम से तो आप परिचित ही हैं, आए दिन किसी न किसी के साथ ये घटना आजकल कॉमन सी बात हो जा रही है। तो हमें कुछ दिशा निर्देश का पालन करना चाहिए अगर हम बैंक एक ऑर्गेनाइजेशंस के रूप में हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question, the book Indian Navy at the rate 75 reminiscing the voyage in authored by which of the following author. पुस्तक the Indian Navy at the rate 75 reminiscing the voyage निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई थी? अब ये लेखक कौन सी हैं? ये जो है ये डिफेंस और एरोस्पेस की जर्नलिस्ट हैं। ये डिफेंस और एरोस्पेस की जर्नलिस्ट हैं और अरिता बनर्जी। देखिए, कहा गया था कि जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था, सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम में जो हमारी रॉयल इंडियन नेवी थी, उनका जो आ, उनका जो बलिदान था उनको ब्रिटिश जो इतिहासकार थे, हिस्टोरिकन थे, इन लोगों ने दबा दिया था और इनकी चर्चा कहीं बहुत ज़्यादा अच्छे रूप से नहीं की गई थी। अब इन सैनिकों के द्वारा, जो नेवी के सैनिक थे, रॉयल इंडियन नेवी के, उन लोगों ने अपने इस बलिदानों को एक अभिलेखागार में सुरक्षित रखा था। अब उस पर एक विस्तृत चर्चा किया गया है इसी बुक में और ये लिखा गया है किसके द्वारा, अरिता बनर्जी बनर्जी के द्वारा। तो अरिता बनर्जी ने इस किताब में सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान उन सारे रॉयल इंडियन सैनिकों के बलिदानों की चर्चा की है और विस्तृत रूप से the Indian Navy at the rate 75 ये शीर्षक के नाम से। तो अरिता बनर्जी हैं, याद रखिएगा, ये जर्नलिस्ट हैं, कहाँ की, एरोस्पेस और डिफेंस के जर्नलिस्ट यानी पत्रकार हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which legendary athletes has been nominated by the Rajya Sabha chairman to the panel of vice chairperson in the Rajya Sabha? देखिए ये पहली बार हुआ है कि किसी एथलेटिक को यानी सभापति द्वारा, राज्यसभा के सभापति द्वारा, चेयरपर्सन्स द्वारा उपसभापति के रूप में मनोनीत किया जाए या उसको बुलाया जाए। ये है पीटी उषा। पीटी उषा हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में आर्टिकल 89 में ये प्रोविजन है, आर्टिकल 89 में ये प्रोविजन है, 89 में ये प्रोविजन है कि अगर ये सीट वाइस चेयरपर्सन का अगर ये सीट खाली होता है तो इसको जल्द से जल्द भरा जाना चाहिए और इसमें किसी भी मेंबर को मनोनीत बुलाया जा सकता है और सभापति बुला सकती है या फिर वहाँ के मेंबर उसके लिए प्रतिवेदन दे सकते हैं, आवेदन दे सकते हैं या अप्रोच कर सकते हैं। इसका प्रोविजन आर्टिकल 89 में किया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन पोजीशंस है 89 का। तो ये पीटी उषा है, याद रखिएगा, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी एथलीट को वाइस चेयरपर्सन के रूप में पैनल में नामित किया गया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> A first of its kind tribal winter festival was held in the Bandipora district of which of the following union territories? निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश के बांदीपोरा जिला में अपनी तरह का पहला आदिवासी शीतकालीन महोत्सव आयोजित किया गया? देखिए, कहा जाता है जम्मू कश्मीर में।
ये सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया। और जम्मू कश्मीर में जो जनजाति समूह आप देखेंगे गुज्जर और बकरवाल है, और गुज्जर और बकरवाल ने बृहत रूप से सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया। काफ़ी संख्या में लोग इस सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लिए थे और वहाँ के जिला प्रशासन द्वारा ये किया गया था। और इसमें एक खास तरह का आ, कहा जाता है आयोजन किया था गया था, जिसमें एक नृत्य शैली जिसको हम कहते हैं गतका, याद रखिएगा गतका का प्रदर्शन किया गया था। और ये गतका है क्या, तो ये कहा गया था कि दो, ये गतका एक प्रकार का दो गुज्जरों समुदायों के बीच की लड़ाई के प्र, को प्रदर्शित करता है और यह एक प्रकार की युद्ध की तकनीक है जो सामान्यतः सिखों द्वारा अपनाया जाता है। तो गतका याद रखिएगा, ये एक लड़ाई की प्रदर्शनी है, आत्मसुरक्षा के लिए एक एक शैली है, आत्मसुरक्षा है, सिखों के द्वारा आत्मसुरक्षा की एक भावना है जिसमें इसका प्रदर्शन इसी सांस्कृतिक कार्यक्रम में किया गया था। नेक्स्ट देखिए, ये समारोह का आप देख सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट है, as per finance ministry's latest data, what is India's gross domestic product growth in the first half of 2022-23? वित्त मंत्रालय के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार 2022-23 की पहली छमाही में भारत का सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि कितना रहा है? तो ये आंकड़ा है, ये डाटा है। जीडीपी के बारे में आप जानते हैं, तो किसी खास ज्योग्राफिकल एरिया में एक निश्चित अवधि में जो प्रोडक्ट है, आपका उत्पाद है या सेवा का जो मात्रा होता है, उसी को हम आंकते हैं इसमें, उसी को हम कहते हैं जीडीपी। तो ये जीडीपी हमारा जो रहा था ये कितना रहा था, तो 9.7%, यानी पहले छमाही में, फर्स्ट हाफ का मतलब छह महीने में 9.7 रहा था। ये 2022-23 के छमाही का डाटा है, ये वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखिए, Which of the following countries is the host of a special negotiation round on three of the four pillars of Indo-Pacific Economic Framework in February 2023? निम्नलिखित में से कौन सा देश फरवरी 2023 में भारत प्रशांत आर्थिक ढांचे के चार स्तंभों में से तीन पर एक विशेष वार्ता का दौर का आयोजन किया गया? ये चार और तीन स्तंभ क्या है, इसको जरा समझिए। देखिए, ये इंडो पैसिफिक रीजन में अमेरिका की एक पहल है जिन्होंने एक समूह बनाया है और सारे देशों को इनवाइट किया है कि इसमें चार मुद्दों पर आपसी।
समझ विकसित कीजिए और एक दूसरे को कोऑपरेट करके आर्थिक विकास कीजिए। ये चार जो पिलर हैं वो क्या क्या है, तो ट्रेड है, सप्लाई चेन है, टैक्स से संबंधित है और एंटी करप्शन और क्लीन एनर्जी से संबंधित है। तो ये अमेरिका के अध्यक्षता में होता है, अमेरिका के के इनिशिएशन में इसको शुरू किया गया था और वर्तमान में तेरह देश इसमें शामिल है। Asia Pacific country, Asia Pacific region तो आप समझ ही रहे, तो एशिया पैसिफिक जो रीजन है उसके तेरह देश इस ग्रुप में शामिल है, जो इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क बना है आईडीईएफ। तो आईडीईएफ आईडीईएफ का जो चार पिलर है उसमें याद रखिएगा, एक व्यापार है, ट्रेड है, और दूसरा है टैक्स, तीसरा है सप्लाई चेन, सप्लाई चेन और चौथा है एंटी करप्शन, एंटी करप्शन और क्लीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी यानी ग्रीन एनर्जी या फिर non renewable source of energy. तो इसमें चार स्तंभों में से तीन पर विशेष वार्ता का मेजबान है, का मतलब है टैक्स, सप्लाई चेन और एंटी करप्शन। भारत पार्टिसिपेट करेगा, ट्रेड के मुद्दों पर बहस नहीं करेगा वो, तो ट्रेड के मुद्दे पे, ये व्यापार के मुद्दे पे बहस नहीं करेगा। तो ये जो इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है उसमें चार पिलर हैं, याद रखिएगा, और भारत इसमें भागीदारी ले रहा है लेकिन ट्रेड के मुद्दे पे वो नहीं ले रहा है। तो इसमें कौन कर रहा है? इंडिया। चार स्तंभों में से तीन पर एक विशेष वार्ता का दौर का मेजबान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जरा देखिए, <clears throat> rupees 4.04 lakh crore raised by the government through disinvestment and strategic sale of PSUs since 2014. In line with this, the Department of Investment and Public Asset Management falls under which of the following ministries? तो ये कौन से मंत्रालय के अधीन आता है? Which of the following ministry? 2014 के बाद से सरकार द्वारा पीएसयू के विनिवेश और रणनीतिक बिक्री के माध्यम से 4.04 लाख करोड़ रुपए जुटाए गए। इनमें इनके अनुरूप निवेश और सार्वजनिक संपत्ति प्रबंधन विभाग निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, वित्त मंत्रालय।
मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, वित्त मंत्रालय के अधीन। देखिए कहा गया था कि उन्नीस सौ छियानवे, नाइनटीन नाइंटी सिक्स में विनिवेश आयोग का गठन किया गया था, याद रखिएगा। और विनिवेश आयोग का गठन करने के बाद 2004 में फिर विनिवेश आयोग को मिला दिया गया था किसमें, 2001 में बनने वाला कौन सा मिनिस्ट्री था, तो ये था विनिवेश मंत्रालय। 2001 में विनिवेश मंत्रालय का गठन किया गया था। विनिवेश मंत्रालय याद रखिएगा, अगर पूछा जाए कि विनिवेश मंत्रालय का गठन कब किया गया तो 2001 में। तो जब विनिवेश आयोग बना, विनिवेश आयोग बना तो 2001 में जब विनिवेश मंत्रालय बना तो विनिवेश आयोग को पुनः 2004 में इसी मंत्रालय में मिला दिया गया था, इसी मंत्रालय में इसे मिला दिया गया। तो उन्होंने जो रिपोर्ट दी है उसके अनुसार आप देखेंगे अब तक 2014 तक, सिंस 2014 से अगर बात करें तो 4.4 लाख करोड़ रुपया अब तक गवर्नमेंट को प्राप्त हुआ है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आता है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। Next question, which of the following state union territories generated the most number of jobs under the PMEGP scheme in the current fiscal year? चालू वित्त वर्ष में PMEGP योजना के तहत निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने सबसे अधिक नौकरियां सृजित की है? अब ये PMEGP क्या है? तो प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है। प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम यानी प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम। अब देखिए इसके तहत क्या किया जाता है। इसके तहत जो युवाएं हैं, युवा हैं, उनको स्वरोजगार के लिए लोन दिया जाता है एक तरह से। और ये लोन अगर आप विनिर्माण के क्षेत्र में कोई मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो उसके तहत 50 लाख रुपया आपको दिया जा सकता है। और अगर ग्रामीण क्षेत्र के हैं तो उसमें सब्सिडी भी मिलेगा, 25% आपको सब्सिडी इसमें मिला मिलेगा। और अगर आप पिछड़े वर्ग के हैं या अनुसूचित जनजाति हैं, ओबीसी हैं, तो आपको 35% ग्रामीण क्षेत्र में सब्सिडी दिया जाएगा। उसी तरह से अगर आप अगर विनिर्माण नहीं सेवा क्षेत्र में है तो 20 लाख तक का प्रोविजन है आपको लोन देने का, बैंक द्वारा दिलवाया जाता है लोन आपको। तो इसमें पूछा गया है कि सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन किस राज्य में किया गया है, तो सबसे ज्यादा किसमें किया गया है? जम्मू एंड कश्मीर में। ये जम्मू एंड कश्मीर ने किया है। तो आप देखेंगे ये जम्मू एंड कश्मीर है। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम जिसको शुरू किया गया था कब? ये PMEGP प्रोग्राम 2008 में इसको शुरू किया गया था। याद रखिएगा 2008 में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कार्यक्रम को शुरू किया गया था और सबसे ज्यादा रोजगार सृजन किया है जम्मू एंड कश्मीर ने, तो ये याद रखिएगा। Next question, next, which of the following songs have been shortlisted in the best song category at Oscar 2023? Oscar 2023 में निम्नलिखित में से किस गाने को सर्वश्रेष्ठ गीत श्रेणी के रूप में चुना गया? अब ये आर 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 फिल्म बना नहीं कि ये ऑस्कर का तांता लग गया इसे। इसका मतलब इसका एक गाना है, आप लोगों ने सुना होगा, आर आर का गीत नट्टू नट्टू, तो इसको बेस्ट कैटेगरी का सॉन्ग ऑस्कर 2023 के लिए चुना गया है। तो आप समझ रहे हैं इस बार इस फिल्म को कई सारे अवार्ड्स मिल गए हैं। तो ऑस्कर 2023 के लिए बेस्ट सॉन्ग कैटेगरी, तो ये आर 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 का गीत है Nattu. Next question, next question है what is the name of the new COVID variant which is emerging recently in China? तो ये इमर्जिंग चाइना में जो नया नया वेरिएंट आ रहा है, वेरिएंट का मतलब है ये सब म्यूटेंट है। जैसे सेकेंड वेव जब आया था, ओमिक्रॉन आया था, तो उसी का एक सीरीज है जो म्यूटेंट बन जाता है, जब भी क्रॉस होता है तो एक नया म्यूटेंट बन जाता है, और ये बी एफ पॉइंट सेवन है, तो ए सीरीज, तो ये अभी चाइना में तहलका मचा रहा है और संभावना जाहिर की जा रही है कि इंडिया भी इसके चपेट में आ सकता है। तो ये B F seven. Next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Justice Hemant Gupta was appointed as new chief chief of the New Delhi International Arbitration Centre. The appointment committee of the cabinet is composed of the Prime Minister of India, ex officio chairman, and who among the following. न्यायमूर्ति हेमंत गुप्ता को नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र का नया प्रमुख नियुक्त किया गया। कैबिनेट की नियुक्ति समिति भारत के प्रधानमंत्री पदेन से बनी है और निम्नलिखित में से इसमें कौन शामिल है? देखिए, तो जब भी इलेक्टेड किया जाता है, अपॉइंटमेंट किया जाता है चीफ को ये इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर में, तो प्रधानमंत्री तो होते हैं, साथ में कौन करता है? तो गृह मंत्री भी करता है। पहले ये बताइए कि ये डिपार्टमेंट है क्या, ये किस तरह का डिपार्टमेंट है। देखिए, इंटरनेशनल स्तर पे बहुत सारे मुद्दे हैं जिसमें क्या होता है, उलझने आ जाती हैं, उसमें कुछ मतभेद उत्पन्न हो जाता है। तो इंटरनेशनल लेवल पे इस तरह के मतभेद को दूर करने के लिए हम इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस को सेटअप करते हैं, एक सेंटर बनाते हैं, एक केंद्र बनाते हैं, जिसका मुख्य काम होता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इन सारे मतभेदों को दूर करें, चाहे वो मतभेद किसी भी क्षेत्र में क्यों ना हो, रणनीति के रूप में क्यों हो क्यों ना हो, डिफेंस के स्तर पे क्यों ना हो, इकोनॉमी के स्तर पे ही क्यों ना हो, लेकिन इंटरनेशनल उलझन होती है उनको करने के लिए। और इसमें जो नियुक्ति की जाती है चेयरपर्सन की, वो दो लोग मिलकर करते हैं, पहला है प्रधानमंत्री, दूसरा home minister, minister of home affairs जो होते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स करते हैं। अब देखिए, इसमें ये सेंटर बनाया जाता है, इसमें सात मेंबर होते हैं जो जिसमें एक सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का एक जज शामिल किया जाता है और भी पांच छह मेंबर अन्य भी इसमें शामिल किए होते हैं जो इंटेलेक्चुअल पर्सन होते हैं और इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित एक्सपीरियंस होता है। <clears throat> तो इन सब से सात मेंबर से मिलकर यह बनता है आर्बिट्रेशन सेंटर का निर्माण। सेवन मेंबर होते हैं, याद रखिएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखिए। Next question, National Mathematics Day is celebrated on which of the following days annually? राष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिवर्ष निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो आप मुझे बताइए, नेशनल मैथमेटिकल मैथमेटिक्स डे कब मनाया जाता है? तो ये श्रीनिवास रामानुजम का नाम तो आप जानते हैं, उनके कार्यों के लिए, उनके उल्लेखनीय मैथमेटिक्स में योगदान के लिए ये दिन की घोषणा की गई है और उनकी जन्मतिथि है 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी। 22 दिसंबर 1887 ये उनका बर्थ एनिवर्सरी मनाया जाता है 22 दिसंबर। तो ये जो डेट है 22 दिसंबर को श्रीनिवास रामानुजम के बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में इसकी घोषणा की गई है, जो अभी वन थर्टी फिफ्थ एनिवर्सरी मनाया जा रहा है। बर्थ एनिवर्सरी एक सौ पैंतीसवां एनिवर्सरी मनाया जा रहा है, एक सौ पैंतीसवां रामानुजम श्रीनिवास श्रीनिवास रामानुजम रामानुजम। तो आप याद रखिएगा नेशनल मैथमेटिकल्स मैथमेटिक्स डे 22 दिसंबर को मनाया जाता है, 22 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है Sahitya Akademi announced its annual Sahitya Akademi awards in how many language? Sahitya Akademi ने कितनी भाषाओं में अपने वार्षिक साहित्य अकादमी पुरस्कारों की घोषणा की है? कितने? तो ये 23 भाषाओं में किया गया है। देखिए, भारतीय सांस्कृतिक एवं भाषा को आगे बढ़ाने के लिए और उनको प्रमोशन के लिए, साहित्य के प्रमोशंस के लिए ये अवार्ड प्रतिवर्ष दिया जाता है। और जिसका फाउंडेशन कब किया गया था? 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन। 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन में साहित्य अकादमी को फाउंड किया गया था, फाउंडेड किया गया था, शुरुआत इसकी की गई थी। तो 23 भाषाओं में दिया गया है, घोषणा की गई है। और इसका उद्देश्य होता है भारत के लिटरेचर और साहित्य को बढ़ावा देना और उनको प्रोटेक्ट करना साहित्य को, इसके लिए तो ये 23 है। तो इसमें जो ऑप्शन है उसके हिसाब से आप देखिए 23। तो नेक्स्ट है, थैंक यू। यानी आज की जो सभा है यहीं समाप्त होती है। नेक्स्ट क्लास 11 बजे ज्योग्राफी की होगी, उसमें हाजिर रहिएगा। तो आप सबका दिन मंगलमय हो। Thank you very much.